हेलो दोस्तों, तो जैसे कि आपको पता ही है कि हमने टेलीग्राम चैनल पर मैसेज किया था और आपको बताया था कि हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं Tally Prime का पूरा कोर्स हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो आज से वह कोर्स स्टार्ट हो गया है। आज के इस पहले भाग में हम जानेंगे कि Tally Prime के अंदर में कंपनी को कैसे क्रिएट करते हैं। और सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि Tally Prime का ये इस प्रकार से एप्लीकेशन होता है और उसका लुक इस प्रकार से आता है, यानी कि तीन तरह के कलर आपको देखने को मिल जाते हैं इसके स्टार्टिंग लुक में। जैसे आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार से यहाँ पे ओपन होगा। तो जब तक Tally Prime यहाँ ओपन हो रहा है आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए। जब आप Tally Prime को यहाँ पे ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से व्यू आएगा। अभी हम यहाँ पे कंटिन्यू इन एजुकेशनल मोड पे आपको सारा सब कुछ सिखाएंगे। आप यदि इसका सीख लीजिए, उसके बाद में आप चाहें तो इसको लाइसेंस वर्जन भी परचेज करके इसको यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे कंटिन्यू इन एजुकेशनल मोड पर जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए कि हमने यहाँ पे एक पहले से व्यू बनाया हुआ था, बोल करके इस प्रकार यहाँ पे आपका name of company, date of last entry इस प्रकार से आ रहा है। तो देखिए अभी आपको यहाँ पे न्यू कंपनी क्रिएट करना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे साइड में ऑप्शन मिलेगा कंपनी का, जिसका शॉर्टकट की होता है एफ थ्री। जल्दी हम क्या करेंगे, आपको Tally Prime का जितना भी शॉर्टकट की है इसके बारे में भी आपको बताएंगे। तो कंपनी यहाँ एफ थ्री आप प्रेस कीजिए, जैसे आप प्रेस करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से व्यू आएगा। अब यहाँ पे हम क्रिएट ए कंपनी पर जाएंगे और इस पर डबल क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से व्यू आएगा। अब यहाँ पे आप जिस भी नाम से कंपनी को क्रिएट करना चाहते हैं उसका नाम आप यहाँ पे दे दीजिएगा। उसका मेलिंग नेम जो होगा वो आपको यहाँ पे ऐड कर देना है। साथ ही में आपका जो कंपनी है वो कहाँ पे है उसका पूरा एड्रेस आपको यहाँ पे फिल कर देना है। और उसके बाद में आपको यहाँ पे स्टेट चुन लेना है कि कौन से स्टेट में आपका जो कंपनी है। उसके बाद में जो भी यहाँ पे डिटेल है जैसे pin code, telephone number, mobile number, fax, email ID, यदि वेबसाइट बनाए हैं तो वेबसाइट डाल सकते हैं। और फाइनेंशियल ईयर, देखिए फाइनेंशियल ईयर होता है एक साल का, इसका स्टार्टिंग होता है आपका एक अप्रैल 2023, ये ईयर है 2023, ठीक है। ये जब आप 24 में बनाएंगे तब भी हो सकता है एक अप्रैल 2024 इस प्रकार से होगा। और इसका जो एंड होता है ये होता है थर्टी फर्स्ट मार्च 2024, ठीक है। ये होता है आपका फाइनेंशियल ईयर। इतना करने के बाद में अब आपको इसको एंटर करते हुए आना है और एक्सेप्ट कर लेना है। एंटर करेंगे तो आपका यस यहाँ पे हो जाएगा।
अब जैसे ही आप उसको यस कर देंगे तो यहाँ पे बहुत सारे फ्यूचर्स आते हैं जिनको अभी आप यहाँ पे स्किप कीजिएगा, क्योंकि इस सभी फ्यूचर के बारे में हम आपको जैसे जैसे वीडियो में कोर्स बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आप इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। तो आज के इस वीडियो में आपने देखा कि कैसे हम Tally Prime में एक कंपनी को क्रिएट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।